साबूदाने की एकदम खिली-खिली परफेक्ट खिचड़ी बनाएंगे, वो भी बिना ताम झाम के। तो चलिए बनाते हैं फ्रेंड्स। इससे पहले अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है 1 कप sabudana, मीडियम साइज़ का sabudana है। इसे हम 2 कप पानी में डाल के और ढक के रख देंगे कम से कम 6 से 7 घंटे के लिए। तब तक चलिए हम कुछ सब्जियां कट कर लें, जैसे आलू, टमाटर, धनिया का पत्ता, हरी मिर्च, अदरक और थोड़ा सा करी पत्ता भी लिया है मैंने, और मूंगफली ली है आधी कप। तो अब हम फ्रेंड्स आलू के छिलके को निकाल लेते हैं। इसे बीच से कट करेंगे और 3 पीसेस निकालेंगे मोटे-मोटे इस तरीके से, और फिर इसके बाद ट्रायंगल शेप में इसे कट करेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं कट करना है। अब हम टमाटर भी ऐसे ही कट कर लेते हैं। तो टमाटर भी कट गया हमारा। अब इसी के साथ हम हरी मिर्च भी काट लेंगे। कैंची से काटने से हाथ में जलन नहीं होगी। और ढेर सारी धनिया की पत्ती भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी सब्जियाँ कट के रेडी हो चुकी हैं। अब थोड़े से अदरक को हम ग्रेट कर लेंगे, थोड़ा सा नहीं, ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा है। और बस सब कुछ कट के रेडी हो गया है। तो चलिए फटाफट बनाते हैं। यहाँ पे फ्राई पैन में हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच देसी घी। आप जितना खाते हैं उतना डाल सकते हैं। इसके बाद जब घी मेल्ट हो जाए तो मूंगफली को डाल देंगे और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये पक जाती है तो चटकने लगती है, तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा। अब इसे हम निकाल लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, इसे मीडियम फ्लेम पे ही भुनना। अब थोड़ा सा चाहें तो घी और बढ़ा लें। इसके बाद जब मूंगफली निकाल लें तो आलूओं को डाल दें और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आलू भी हमारे पक चुके हैं और अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इन्हें भी हम निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो आलू है ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं। अब इसमें जाएगा आधी चम्मच जीरा और कटी हुई हरी मिर्च जाएगी। इसी के साथ इसमें क्रश किया हुआ अदरक जाएगा। अब इसे हम 10 सेकंड भुनेंगे, ज़्यादा नहीं भुनना है फ्रेंड्स, वरना ये जल जाएगा। अब इसमें हम डाल देंगे कटे हुए टमाटर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे, हाई या मीडियम नहीं रखना है, नहीं तो ये जल जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच पानी, ताकि हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। और सेंधा नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट में हमारा टमाटर बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाता है क्योंकि हमने पानी हल्का सा डाला था। तो चलिए देखते हैं, sabudana भी बहुत ही अच्छे से फूल गया है, बिल्कुल खिला खिला। ये देखिए, अब हमें साबूदाने को कम से कम दो से तीन पानी अच्छे से वॉश करना है। इसके बाद हमें फ्राई पैन में इसे डाल देना है। अब इसे अच्छे से हम चला लेते हैं। फ्रेंड्स, sabudana बहुत जल्दी पक जाता है। फ्लेम को यहाँ पे हम मीडियम या फिर लो रखेंगे, हाई नहीं करना है वरना ये जल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से ये फ्राई होना स्टार्ट हो गया है, हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने लगा है, मतलब कि ये अच्छे से भुन रहा है। हमारा sabudana जब अच्छे से भुन जाएगा, इसके बाद इसमें फ्राई की हुई चीज़ हमें ऐड करनी है। तो यहाँ पे मैंने मूंगफली और आलू को ऐड किया है, साथ में हल्का सा काली मिर्च डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप खाते हैं तो धनिया पाउडर और जीरा पाउडर ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है, एकदम अलग सा टेस्ट आता है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करें और जो भी चीज़ आप नहीं खाते फ्रेंड्स उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब धनिया की पत्ती से हम गार्निश करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे फ्रेंड्स, लग रहा है ना बहुत ही स्वादिष्ट। तो चलिए फटाफट इसे सर्व करते हैं गर्मा गर्म, वरना ठंडा होने के बाद तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अगर आप भी नौ दिन का व्रत हैं तो माता रानी आपकी सारी इच्छा पूरी करें और नहीं है तभी पूरी करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.